शरज्ज्योत्स्नाशुद्धां शशियुतजटाजूटमुकुटां वरत्रासत्राण स्फटिकघटिकापुस्तककरां सकृन्नत्वा नत्वा कथमिव सतां सन्निदधते मधुक्षीरद्राक्षां मधुरी मधुरीणा फणितयः। ये श्लोक पंद्रहवां श्लोक, सोलहवां श्लोक और सत्रहवां श्लोक, ये तीनों श्लोक बाला त्रिपुर सुंदरी उनके बारे में ये बातें मतलब ये चर्चा कर रही हो रही है यहाँ पर। उनके मंत्रों को दर्शाया गया है। उनका मंत्र ऐं क्लीं सौ, तो उन मंत्रों को यहाँ पर उसकी जो महिमा है वो यहाँ पर इन श्लोकों के द्वारा बताई गई है। ऐसे प्रकट नहीं होता, लेकिन जो ज्ञानी जन है, जो गुरुजन के साथ बैठ करके जब सुनते हैं तो वो हमको बताते हैं। अब देखिए, पहला वाला जो है कह रहे हैं कि माँ का ध्यान कीजिए। पंद्रहवें श्लोक में कैसा ध्यान कीजिए? माँ का मुख कमल जो है वो बिल्कुल इस समय कमल जैसा नहीं है, इस समय पूर्णिमा की चांदनी जैसा है। पूर्णिमा का चांद कैसे दिखता है? कौन सी पूर्णिमा? शारदीय पूर्णिमा का चांद। कोई उपमा नहीं है, लेकिन यही उपमा लेकर के बताया जा रहा है। और माँ की जो बाला त्रिपुर सुंदरी की जो स्वरूप होती है, जो होता है, वो उसमें वो दस बारह साल की कन्या होती है, बड़ी सुंदर लगती हैं। और उन्होंने अपने माथे पर द्वितीया का चांद ऐसा एक मुकुट पहना हुआ है और वो अपने हाथों से सबको आशीर्वाद दे रही हैं। आशीर्वाद में क्या होता है? अभयदान और वरदान, कि आपकी सारी इच्छाएं पूरी होंगी और आप कभी डरना नहीं, मैं हूं आपके साथ। और माँ के हाथ में एक स्फटिक माला होती है और पुस्तक होती है। ये दोनों क्या दर्शाता है कि जो कोई माँ को नतमस्तक होगा, इसमें लिखा गया है, गया है सकृन्नत्वा नत्वा कथमिव सत्ता सताम सन्निधते ददते, जो कोई आपका भक्त आपके इस बाला त्रिपुर सुंदरी फॉर्म पर जो नतमस्तक होता है उस पर तो सरस्वती जी कृपा कर देती हैं और उसकी वाणी मधुर, अति मधुर हो जाती है। मधुर कैसे? जैसे द्राक्ष का रस, द्राक्ष यानी अंगूर, अंगूर के रस जैसे या मधु जैसे, शहद जैसे या दूध की जैसी मीठी ऐसी उस व्यक्ति की वाणी हो जाती है। कहने का अर्थ है उसके ऊपर सरस्वती जी की कृपा हो जाती है। वाणी कहाँ से निकलती है? हम जो कुछ भी बोलते हैं, ठीक है ना, सरस्वती की कृपा होना यानी कि आप जो कुछ भी बता रहे हैं, एक्सप्रेस कर रहे हैं, ये बड़े आसानी से आप एक्सप्रेस करते हैं। जो आप बोलेंगे लोग आपको सुनेंगे या देखेंगे। अब कह रहे हैं कि सरस्वती की कृपा होती है, सरस्वती जो है वाणी पर बैठी हुई है, लेकिन इतना ही नहीं है। कई कई लोग नृत्य करते हैं तो हम कहते हैं हाँ आपके ऊपर सरस्वती की कृपा है। कोई लोग गायन गाना गाते हैं, हम कहते हैं सरस्वती की कृपा है। किसी की बुद्धि बड़ी तीव्र है, गा नहीं सकते, नृत्य नहीं कर सकते, हम कहते हैं सरस्वती की बड़ी कृपा है। कहते हैं ना हमारे यहाँ कोई आर्टिस्टिक हो, पेंटर हो, हम कहते हैं सरस्वती की बड़ी कृपा है, इसके अंदर तो कला ही कला भरी हुई है, कहते हैं ना। तो ये जो सरस्वती है ये क्या है? यहाँ पर कह रहे हैं वाणी पर आकर के सरस्वती बैठ जाती है, उसके वाणी में मिठास घोल देती है सरस्वती, जो माँ ललिता का भक्त होता है। हम जो बोलते हैं ये वैखरी वाणी है, ये बाहरी वाणी है। ये आती कहाँ से ये वाणी? ये ओरिजिनल वाणी होती है, नाद से शुरू होती है, नाद से ही वाणी निकलती है। और ये जो ओरिजिनल नाद है उसी का नाम है सरस्वती। उस नाद में ही सारा ज्ञान छुपा हुआ है, वो ओरिजिनल नाद है, उसी को ही हम कहते हैं सरस्वती। सरस्वती के चार प्रकार हैं। एक है क्रियावती। क्रियावती यानी जैसे अब हम हठ योग करें, हम प्राणायाम करते हैं, हम मुद्राएं करते हैं, हम नृत्य करते हैं, हम पेंटिंग करते हैं, हम कविता लिखते हैं, हम बातें करते हैं, हम बोलते हैं, ये सारे हम क्रियाओं में कर रहे हैं ज्ञान का अर्जन। हम मुद्राएं कर रहे हैं हम ज्ञान के अर्जन को, ज्ञान को पाने के लिए, हम ज्ञान से जुड़ने के लिए, ठीक है ना। हम हठ योग करते हैं हम ज्ञान से जुड़ने के लिए, हम क्रिया योग करते हैं ज्ञान से जुड़ने के लिए। तो ये जो हम अलग अलग क्रियाएं करते हैं ज्ञान से जुड़ने के लिए और ज्ञान बताने के लिए, ज्ञान बांटने के लिए, ये क्रियाओं में करते हैं। तो सरस्वती इन क्रियाओं में बैठी होती है। तो जो सरस्वती इन क्रियाओं में बैठी होती है उसे हम कहते हैं क्रियावती। एक दूसरी सरस्वती होती है कलावती। क्रियावती, कलावती। कलावती यानी जब जब हम ध्यान करते करते, जो भी हमारा ध्यान का मार्ग है, प्राणायाम, हठ योग, जो भी हम करते हैं, करते करते जब हमारे तत्वों की शुद्धि हो जाती है। अभी हम लोगों को ज्ञान तो है, संसारिक ज्ञान ज्यादा है, लेकिन वो संसारिक ज्ञान को हम ज्ञान नहीं मानते, हम उसको अज्ञान मानते हैं। जो ज्ञान हमको संसार में फंसाए रखता है, हमें दुख दर्द देता है, परेशानी देता है, उसको हम ज्ञान नहीं कहते, उसको हम अज्ञान कहते हैं। लेकिन जब हम माँ के रास्ते चल पड़ते हैं, जब हम भक्ति के रास्ते चल पड़ते हैं, ध्यान के रास्ते चल पड़ते हैं, तो हमारी ये अज्ञानता मिटती जाती है, हमें ज्ञान होने लगता है।
हमारे जो ये जो पूरा जो संसार बना है ये 25 तत्वों से बना है। हमारा शरीर, हमारी आत्मा भी 25 तत्वों से बनी है। शाक्त में हम लोग उसको 36 तत्व कर देते हैं। तो 36 तत्वों का जब संशोधन हो करके हमारे 36 के 36 तत्व जब शुद्ध हो जाते हैं तब हम कहते हैं ये व्यक्ति अब परम ज्ञानी है। 25 तत्व गीता में हमको बताए गए, वो बेसिक हैं, वो समझने के लिए हम पंचभूतों से बने हुए हैं, है ना, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश। फिर यही पंच तत्व जाकर के पंच तन मात्राएं बन, बन जाती हैं, शब्द, स्पर्श, रूप, गंध इत्यादि, रस। और यही पंच जो तन्मात्राएं हैं ये जाकर के हमारी पंच ज्ञानेंद्रिया, पंच कर्मेंद्रिया बन जाती हैं। फिर मन, बुद्धि, अहंकार, ये सब मिलाकर के जो है 25 प्रकृति, प्रकृति है इसमें, और पुरुष तत्व, भगवान का तत्व, ये मिलकर के टूटे टोटल जो इतने 25 एलिमेंट्स हैं, इससे हम बने हुए हैं। और यही हमको संसार में फंसाए रखी है, यही 25 एलिमेंट हमको अज्ञान में रखे हुए हैं। लेकिन जो कोई भगवत रास्ते चल पड़ता है, साधना के पथ पर चल पड़ता है, उसके तत्वों की शुद्धि होते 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 उसे परम ज्ञान मिल जाता है, उसको कहते हैं ज्ञानी। यानी उसके ऊपर सरस्वती की कृपा हो गई। कौन सी वाली सरस्वती? ये वाली सरस्वती, जिसमें जो अभी हम बाला त्रिपुर सुंदरी के जिस फॉर्म को हम मेडिटेट कर रहे हैं उसमें जो कह रहे हैं, तो वो हो गई कलावती, हमारी कलाओं को जो शुद्ध करती है। तीसरी जो सरस्वती है वो है वर्णमयी। वर्णमयी यानी मंत्रात्मक, वर्ण यानी हमारे अक्षर, वर्णमाला, क ख ग घ कहते हैं ना, तो इनके अंदर एक पावर है सारे मंत्रों में। तो एक तो ये मंत्रों में पावर है, दूसरा हम जो कुछ भी बोलते हैं, हम किसी से प्यार का शब्द बोले तो प्यार फील होगा, हम किसी को कटु शब्द बोल दे तो कैसा रिएक्शन होगा। तो उन वाणी में भी एक पावर है, वैखरी वाणी में भी एक पावर है, मंत्रों में भी एक पावर है। तो ये जो पावर चल रही है उसको भी हम कहते हैं सरस्वती। और उसके बाद होती है एक वेदमयी सरस्वती, जो हमारे कुंडलिनी का भेदन करके ऊपर जाती है, षट चक्रों का भेदन करके जो हमें ज्ञान देती है, हमारे ज्ञान में कोश को जो खोल देती है, हमें आनंदमय कोश तक ले जाती है, सच्चिदानंदमय कोश तक ले जाती है, वो जो शक्ति है वो है सरस्वती। तो जब हम ललिता त्रिपुर सुंदरी की इस प्रकार से उपासना करते हैं तो सरस्वती, ये पूर्ण सरस्वती इन चारों रूपों में उस साधक को आकर के पवित्र कर जाती है और उसको जो ज्ञान देना है, उसको एनलाइटनमेंट को हो, अवेकनिंग को हो, कुंडलिनी जागरण को हो, ज्ञान को हो, ज्ञान प्राप्ति को हो, लक्ष्य प्राप्ति को हो, ब्रह्म प्राप्ति को हो, ये सब कुछ वो वो सरस्वती करा करके चली जाती हैं। इन सरस्वती का जो मंत्र है वो है एंग। बाला त्रिपुर सुंदरी का मंत्र है ना, एंग क्लिंग सो। <clears throat> तो एंग इनका मंत्र है।
तो कोई इस श्लोक को पढ़े और एंग मंत्र का जाप करता रहे, उसकी बुद्धि धीरे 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 प्रखर हो जाती है। एंग बोले या एम बोले, परंपरागत दोनों ही शब्द सही हैं। हमारी परंपरा में एंग बोलते हैं, इसलिए हम लोग उसको एंग बोलते हैं। कई लोग एम बोलते हैं, दोनों ही सही शब्द है, आप दोनों ही जप सकते हैं। जपने से, निरंतर जपने से, इसमें कोई दीक्षा विक्षा पर आप मत जाना, क्योंकि कई बार लोग वहीं पर अटक जाते हैं, दीक्षा है नहीं है तो नहीं होगा। अरे आप जपना शुरू कर दीजिए, एंग में कोई तकलीफ नहीं है। एंग शब्द करते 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 आपका जो ब्रेन सेल्स है ना वो एक्टिवेट हो जाएगा। चलिए।